Hello friends, welcome to your channel Biology Facts by Pratham Ahuja. So स्वागत है आपका आपके ही चैनल BIOLOGY FACTS में। सो, uh, आज हम अपने बायो के जो चैप्टर था फिफ्थ uh, चैप्टर, उसको आगे बढ़ाएंगे। So today is your lecture number 2.3 of class twelfth biology fifth chapter. So इस क्लास में हमने अपने चैप्टर को आगे बढ़ाना है। पिछली क्लास में हमने प्लायोट्रॉपी को अच्छे से समझा था और उसके बेस पर ऑल क्वेश्चंस किए थे, बहुत से क्वेश्चन है ना, मतलब कि अच्छे से उसे समझाया था। और आज इस क्लास में हमारा नेक्स्ट टॉपिक जो भी है which is SEX DETERMINATION, this is your today's topic. इसे हम अच्छे से क्लियर करेंगे, अ, इसको अच्छे से पढ़ेंगे, इसकी थ्योरी को पढ़ेंगे, उसके बेस पर क्वेश्चंस करेंगे। आपको समझाने के लिए कोई मतलब कि पिक्स वगैरह भी मैं आज आपके लिए लेकर आया हूँ। वैसे तो हर बार ही लेकर आता हूँ, इस बार भी लेकर आया हूँ। सो, आज हम शुरू करते हैं SEX DETERMINATION. So first of all, what do you mean by SEX DETERMINATION? ठीक है बच्चा, बच्चा एक, एक बात और, मतलब कि जो भी मैं अपनी स्क्रीन पर आपको शो करता हूँ ना, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं। सो, आप इसके नोट्स भी बना सकते हो। ठीक है बच्चा, आप जैसे कि यहाँ पर लिखा होता है वैसे आप अपनी नोट्स में भी लिख सकते हो, ताकि अगर कल को कोई एग्ज़ाम देने जाओ तो आपके कोई भी दिक्कत ना रहे, है ना। जैसे कि अब आ गया question, what do you mean by SEX DETERMINATION. तो आप अगर ये 3 से 4 लाइंस भी लिख दोगे ना तो बहुत ही मतलब कि आपको अच्छे मार्क्स मिल जाएंगे, क्योंकि इसमें क्लैरिटी के साथ हमने सब कुछ लिखा हुआ है, है ना बच्चा। So first of all I am talking about SEX DETERMINATION. तो ये क्या है, है ना बच्चा। So SEX DETERMINATION is the method by which the sex of an individual is decided, like which is male or female, and the sex here means male donated by XY and female by XX. आपको वैसे तो क्लियर हो ही गया होगा, बट मैं आपको फिर से अच्छे से समझाऊं। तो इसका मतलब क्या होता है बच्चा, लाइक like, इन्होंने कहा है कि SEX DETERMINATION क्या है, ये एक मेथड है जहां पर हम देख सकते हैं कि कौन सा इंडिविजुअल है, कौन से सेक्स का इंडिविजुअल है, which is mail है या फिर फीमेल है, है ना। हम इससे ये डिसाइड कर सकते हैं। ठीक है बच्चा, सिंपली अगर मैं आपको सीधा सीधा समझाऊं, एक्स और एक्स दो अगर एक्स एक्स हों, इसका मतलब होता है बच्चा फीमेल। इसका मतलब क्या होता है बच्चा, दिस इज आल्सो फीमेल। ठीक है बच्चा, इसका मतलब है फीमेल। अगर दूसरी तरफ अगर हम देखें एक्स और वाई, अगर एक हो एक्स, ठीक है बच्चा, और दूसरी हो वाई, वाई क्रोमोसोम, तो इसका मतलब क्या होगा, इसका मतलब होगा मेल।
है ना बच्चा? तो हम इससे ये समझ सकते हैं SEX DETERMINATION एक मेथड होता है। सिर्फ आप समझो, अभी आगे इसको और क्लैरिटी के साथ पढ़ेंगे। मतलब कि SEX DETERMINATION is the method by which the sex of an individual is decided, like which is male और female, and the sex here means male donated by, मतलब कि कौन सा मेल है और कौन सा फीमेल है हम इससे पता कर सकते हैं। और इसका मतलब, मतलब कि आगे वही चीज़ आ गई कि एक्स वाई को डोनेट किया जाता है मेल की तरफ और एक्स एक्स को डोनेट किया जाता है फीमेल। ठीक है बच्चा, अभी मैंने आपको नीचे बताया। तो ये हो गया सिंपल SEX DETERMINATION के बारे में। ठीक है, और इसके अलावा अगर हम इसे अच्छे से देखें तो क्या है ये, ये रहा। ठीक है बच्चा, सो SEX DETERMINATION इसमें आपको अच्छे से क्लियर किया गया है कि क्या है चीज़ वो और कैसे होता है, ये भी बताया गया है कि वो क्या है और कैसे होता है, ये सब कुछ इसमें बताया गया है। आप इसे भी लिख सकते हैं। मैं जोन सी भी वीडियो डालता हूँ, अगर आप मेरी कोई भी वीडियो देखते हैं, मेरी हर एक वीडियो में ऐसे नोट्स प्रिपेयर होते हैं। अगर आपको ठीक लगे या फिर आपको मतलब कि कोई भी एग्जाम्स देना है तो आप <clears throat> लिख सकते हैं इस, इस ये, क्योंकि ये तैयार किए हुए नोट्स हैं, आपका टाइम वेस्ट ना हो, आप सीधा एग्ज़ाम में ऐसे ही लिख के चले जाएँ, ऐसे ही पढ़कर चले जाएँ तो कुछ ज़्यादा ही बेटर होगा ना बच्चा। सो दैट्स वाई, इसीलिए मैं आपको कह रहा हूँ कि अगर आप लिखेंगे तो ज़्यादा बेटर है। आप वीडियो को पॉज करें और इसे अच्छे से लिख लें। ठीक है बच्चा, बट सबसे पहले आपने क्या करना है, सिर्फ आपने समझना है। समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, आप पहले समझें फिर लिखें। तो पहले हम समझते हैं कि क्या कहा गया है यहाँ पर। ठीक है बच्चा, so for some organisms sex is determined by temperature and environmental factor inside the egg. ठीक है बच्चा, क्या कहा गया कि कुछ ऑर्गेनिजम्स होते हैं बच्चा जिसमें जो सेक्स की डिटर्मिनेशन है ना, अभी हमने पढ़ा SEX DETERMINATION क्या कहाँ है। अगर आप मतलब कि ना कभी भी इसे यहाँ पर पढ़ते समय या कहीं पर भी अगर SEX DETERMINATION शब्द इकट्ठा आ जाए तो आपने ये डेफिनेशन को हमेशा याद रखना है। ये क्या है, सिर्फ मेथड है जो बताता है कि कौन है मेल कौन है फीमेल। ठीक है बच्चा, तो यहाँ पर देखो इसमें भी क्या कहा गया है, फॉर सम ऑर्गेनिजम्स, कुछ ऑर्गेनिजम्स होते हैं जिसमें सेक्स की determination means sex determined, sex के बारे में जो पता लगता है, कहाँ कैसे पता लगता है, by the temperature and environmental factor. Temperature और एनवायरमेंटल फैक्टर के थ्रू भी पता लग जाता है भी वो कौन सा सेक्स है। तो वो किसमें पता होता है, हम किसमें से पता लगा सकते हैं, है ना। वो लगा तो वैसे मतलब कि हम आ, वैसे मतलब कि देखा जाए तो जो ह्यूमन है उसमें भी हम, उसमें भी हम पता लगा सकते हैं कि जो मदर का आ, मतलब कि मदर के पेट में कौन सा आ, कौन से सेक्स का बेबी है, है ना। बट ये पहले होता था, अब नहीं, इस चीज़ को बैन कर दिया गया है क्योंकि पहले जब आ, पहले सरकार ने इसे, गवर्नमेंट ने इसे अलाउ किया हुआ था, तो गवर्नमेंट ने इसे अलाउ किया हुआ था आ, कुछ कारण की वजह से, बट जो लोग हैं ना इसका कह सकते हैं कि हम दुरुपयोग करने लग गए, वो देखने लग गए कि इस आ, मतलब कि मदर के पेट में कौन सा बच्चा है, लाइक मेल है या फीमेल, लाइक गर्ल है या बॉय है। तो वो क्या करते अगर गर्ल है तो वह पेट में ही उसे मार देते। सो दैट्स वाई तो इसी कारण की वजह से उसे बैन कर दिया गया था। बट वो अलग केस है। यहाँ पर क्या कहा गया है, मैंने वो आपको सिर्फ नॉलेज के लिए बताया कि वो चीज़ अब बैन हो गई है इन ह्यूमन बींग्स में। बट ये क्या है बच्चा, ये तो इन्वायरमेंटल और टेम्परेचर की बात करनी है, ठीक है। तो इनसाइड द एग, यस बच्चा सिंपल है ना, एग होता है, है ना, हैन का एग हो गया, तो उसके थ्रू पता लग जाता है, मतलब कि डिटरमाइन हो जाता है by the temperature and environmental factor inside the egg. ये चीज़ कहाँ पर होती है, वहाँ पर होती है बच्चा जहाँ पर एग में से चाइल्ड को निकलना होता है, ठीक है। उसमें से पता लग जाता है इन्वायरमेंटल के फैक्टर के थ्रू या टेम्परेचर के फैक्टर के थ्रू भी उस भी सेक्स डिटरमाइन हो जाता है, ठीक है बच्चा। सो नेक्स्ट क्या है, but in human sex is determine on the presence और एब्सेंस ऑफ सेक्स हार्मोन्स। पर बच्चा जो ह्यूमंस हैं उनमें कहते हैं सेक्स की डिटरमाइन डिटरमाइन कैसे होती है, कैसे होती है बच्चा, ये होती है प्रेजेंस और एब्सेंस ऑफ सेक्स हार्मोन्स, ठीक है। मतलब कि सेक्स हार्मोन्स जो अभी हमने बात की एक्स एक्स और एक्स वाई, उनमें जैसे कि हमारे अंदर 23 क्रोमोसोम्स होते हैं ना, हैप्लॉइड हम बने हैं 23 प्लस 23 46 से, बट अगर हम बात करें हमारे अंदर खुद के हैं 23, उसमें से 22 दूसरे हैं और जो ट्वेंटी थर्ड है वो हमारा सेक्स क्रोमोसोम है और वही डिसाइड करता है कि हमारे जो आगे जो जनरेशन है वो मेल है या फीमेल है, वो बॉय है या गर्ल है, वही twenty third pair of chromosome ही डिसाइड करता है, ठीक है। तो यहाँ पर सीधा सीधा ही कहा गया अभी जो ह्यूमंस है उसमें जो सेक्स की डिटरमाइनेशन है वो प्रेजेंस और एब्सेंस ऑफ सेक्स हार्मोन्स की वजह से होती है, है ना। तो कैसे क्यों ये हम आगे देखते हैं, ठीक है। कहते हैं ह्यूमन कंटेन 23 पेयर्स और 46 नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स। कहते हैं जो ह्यूमंस हैं उसके अंदर 23 पेयर्स और 46 नंबर ऑफ क्रोमोसोम होते हैं, हमने ये पहले ही देखा बच्चा, हाँ ना बच्चा, कि उसमें 23 तो खुद के हैं बट वो बना किससे है, 46 नंबर ऑफ क्रोमोसोम से, ठीक है। और कैसे होता है कि जैसे 23 पेयर ऑफ क्रोमोसोम है, है ना, यहाँ पर देखो तो लास्ट वाला होता है हमारा एक्स एक्स, मतलब कि एक्स एक्स ये फीमेल है, ये एक्स वाई ये मेल है, ठीक है। तो इसमें एक क्रॉस होती है, वो भी देखेंगे, बट सीधा समझो कि जो मदर है, मदर के अंदर तो एक्स एक्स होता है, बट जो फादर है उसके अंदर एक एक्स होता है और एक वाई होता है। वही है ना, मदर से तो हमेशा एक्स ही आएगा, मदर तो हमेशा एक्स क्रोमोसोम ही देगी, बट फादर में ही दिक्कत होती है। फादर अगर एक्स दे दे तो क्या हो जाता है, फीमेल हो जाती है, ठीक है। अगर, अगर फादर वाई दे दे तो क्या हो जाता है, मेल हो जाता है, है ना। जब हम पहले की हम मतलब कि वीडियोस वगैरह मतलब कि मूवीज़ वगैरह देखते हैं तो दोष किस पर लगता था, दोष हमेशा मदर पर लगता था, पर जबकि मदर की तो कोई गलती नहीं है यार, फीमेल की तो कोई गलती हो ही नहीं सकती, क्योंकि वो तो यार हमेशा सेक्स एक्स एक्स क्रोमोसोम ही देती है, है ना। बट जो फादर है उसमें कई बार एक्स आ जाता है और कई बार वाई, सो दैट्स वाई वहाँ पर जाकर पता लगता है अगर वो एक्स दे दे तो X X to make a female, अगर वो वहाँ से मदर से तो एक्स ही, अगर फादर से वाई आ जाए तो क्या बन जाता है, मेल, है ना बच्चा। तो ये सिंपल चीज़ है, ठीक है। और वही यहाँ पर भी बताई होएगी कि जो 23 थर्ड पेयर है वो हमारा होता है और 46 क्रोमोसोम नंबर ऑफ क्रोमोसोम से हम बनते हैं पूरा totally, which is also two N, है ना। So N plus N to make a two N, ये आपको याद होनी चाहिए बात, ठीक है। One pair among this pair of chromosome in the sex chromosome, जो इसमें जो एक पेयर होता है लास्ट वाला कह सकते हैं हम, ट्वेंटी थर्ड पेयर, वो which is also called sex chromosome, and the two type of sex chromosome, the, uh, the two type of sex chromosome, the two type of sex chromosome are X and Y. A female contain a pair of XX chromosome in their cell and male contain a XY, that is one X chromosome and Y chromosome is their cell. ठीक है, वही बच्चा सेम जब ही जो हमने यहीं पर बात की है कि जो फीमेल है, है ना, फीमेल के अंदर एक्स एक्स क्रोमोसोम होता है इस सेल के अंदर और मेल के अंदर एक्स वाई होता है, है ना, दैट इज वन, वो कभी एक्स देता है एंड कभी वन वाई देता है क्रोमोसोम इन द सेल के अंदर, ठीक है। So it should be noted that, ये बात नोट करने वाली है कि जो the gametes, gametes are found by the process of meiosis which is reductional division to keep the number of chromosome constant. Gametes are formed by the process of meiosis and not a mitosis. ठीक है बच्चा, इसमें क्या होता है कि मायोसिस होती है, वहाँ पर से एक्स आ गया, वहाँ से वाई आ गया, मायोसिस हुई, एन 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 आई, एन से मेकर टू एन बना, है ना, haploid plus haploid to make a diploid, वहाँ से एक्स क्रोमोसोम आया, वहाँ से वाई क्रोमोसोम आया, मेक क्या बन गया, डिप्लॉयड हो गया, मतलब कि वहाँ से क्रोमोसोम आए, वहाँ से क्रोमोसोम आए, तो उससे क्या होगा, गैमेट बनेगा, डिप्लॉयड होगा जो, ठीक है बच्चा। वही चीज़ कही गई है जो हम पहले बहुत बार पढ़ चुके हैं, है ना, हम, हम छोटी क्लासेस में ही पढ़ चुके हैं, है ना। लाइक, अ, फादर में एन गैमेट्स वहाँ से आएंगे, एन गैमेट्स वहाँ से आएंगे, N N to make a two N which is also diploid, means twenty three वहाँ से, ट्वेंटी थ्री वहाँ से, तो क्या होगा बाकी फोर्टी सिक्स बन जाएगा। फोर्टी सिक्स क्या होंगे जिससे वो बेबी सारा बनेगा, ठीक है। अ, तो <clears throat> इसके अलावा यहाँ पर क्या कहा गया है कि ठीक है बच्चा, वही, अ, इसमें कहा गया है। और आगे क्या कहा गया है कि the male gametes is fused with the female gametes after sexual intercourse. जब सेक्सुअल इंटरकोर्स होता है, ठीक है, मेल और फीमेल गैमेट्स फ्यूज होते हैं और आगे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन हो जाती है, मींस आगे रिप्रोडक्शन हो जाती है, ठीक है, चाइल्ड बनने शुरू हो जाता है, ठीक है, जब सेक्सुअल इंटरकोर्स होता है, ठीक है बच्चा, गैमेट्स फ्यूज होते हैं, आगे वाली प्रोसेस फिर बननी शुरू हो जाती है, मीन्स चाइल्ड बनना शुरू हो जाता है, रिप्रोडक्शन हो जाती है सिंपली, ठीक है। सो आगे क्या होता है, अ, the sex of the child is therefore depend that, uh, which hormones the male और फादर विल ट्रांसफ़र। कहते जो वही चीज़ बच्चा जो मैंने अभी बताई कि जो सेक्स है ऑफ द चाइल्ड वो देयरफॉर डिपेंड करेगा उस हार्मोन्स, मेल के हार्मोन्स पर, और, और फादर्स विल बी ट्रांसफर। भी फादर कौन सी ट्रांसफ़र कर रहा है, फादर अगर मेल मतलब कि जो है वो ट्रांसफ़र अगर एक्स करे तो, तो क्या बनेगा, फीमेल बनेगा, और will always transfer the X chromosome, तो हमेशा एक्स एक्स क्रोमोसोम ही बनेगा, विल तो हमेशा फीमेल ही बनेगी। बट अगर वो मेल है वो ट्रांसफ़र करे वाई क्रोमोसोम, अगर वो वाई ट्रांसफ़र करेगा तो क्या बनेगा बच्चा, बॉय का boy, baby boy, will be born, ठीक है। तो जो बच्चा होगा आगे वो एक लड़का होगा, एक बॉय होगा, अगर वो एक, अ, वाई वाले क्रोमोसोम देगा। तो डिपेंड किस पर कर रहा है, सारा कुछ मेल पर कर रहा है, फीमेल की इसमें कोई गलती नहीं है अगर बार बार लड़की हो रही है, ठीक है। वैसे भी, अ, अ, सब कुछ पहले जो था है ना, अब तो सब इक्वल हो गया है, बट जो पहले था है ना, हमेशा मदर पर ही दोष लगाया जाता था कि, अ, अ, बट वो गलत था, ठीक है। अब हम पढ़ते हैं, हम देखते हैं कि अब अगर वहाँ पर अगर तब साइंस अगर किसी ने की होती तो कोई बता देता कि भाई तुम्हारी गलती है, मदर की तो कोई गलती है ही नहीं, है ना। और दूसरी बात क्या है कि अगर उन्हें बता दो ना तुम्हारी गलती, वो मानते ही नहीं भी हमारी क्या गलती है, है ना। तो ये पुरानी लोग भी पुराने ही हैं बस, हम क्या कहें इनके बारे में। सो नेक्स्ट क्या है बच्चा, तो आपको यहाँ पर समझ आ गया है ना हमने क्या पढ़ा है। हमने सिंपली कुछ नहीं पढ़ा है, हमने पहले देखा कि इन्वायरमेंटल और टेम्परेचर के इफेक्ट पर एग वाले जो इनसाइड है वो अपना SEX DETERMINATION कर सकते हैं, जो हमारी ह्यूमंस में होती है वो मेल पर डिपेंड करती है ना, फीमेल तो हमेशा एक्स एक्स देती है, जो मेल है वो कभी एक्स देता है कभी वाई देता है, तो उसी से डिपेंड होता है कि वो बॉय है या गर्ल है, ठीक है। और इसमें जो गैमेट्स आते हैं वहाँ से, मतलब कि बॉय से एन आई, फीमेल से N I, so N N to make a two N which is also diploid, है ना। सो फिर आगे वाली प्रोसेस, अ, बननी शुरू हो जाती है ना, और जब गैमेट्स फ्यूज़ होते हैं तो आगे जो हमारी रिप्रोडक्शन हो जाती है सेक्सुअल इंटरकोर्स के बाद, तो चाइल्ड प्रिपेयर होना शुरू हो जाता है। तो अभी तक हमने ये देखा, ठीक है, और लगभग यही है से-, अ, SEX DETERMINATION, इसके अलावा कुछ है नहीं।
ठीक है, उसके बाद जो क्या कहा गया है, थोड़ा सा और है कि the gametophyte of female and the male, the gametophyte of female and male is in female 46 chromosome is equal to 44 autosome. ठीक है बच्चा, देखो जो फीमेल है उसके अंदर 46 हैं, तो उसमें जो 44 है वो ऑटोसोम्स हैं, प्लस जो एक्स एक्स जो 44, ये 44 हो गए, और जो ये ये एक्स है ये फोर्टी फिफ्थ हो गया, और ये एक्स है ये फोर्टी सिक्स हो गया। ठीक है, तो ये है, ये हमारा सेक्स क्रोमोसोम्स होंगे। ठीक है, जो ये है ये हमारे 44 ऑटोसोम्स होंगे। और ये 44 क्या करेंगे, ये 44 जो आगे होते हैं वो हमारी बॉडी के अलग अलग स्ट्रक्चर को प्रिपेयर करते हैं, हमारी बॉडी के अलग अलग पार्ट, यानी कि कोई आइज़ के लिए है, कोई स्किन के लिए है, तो वो सब कुछ ये संभालते हैं। ठीक है, बट जो हमारा सेक्स है ये सिर्फ जो SEX DETERMINATION और सेक्स के बारे में पता करना है तो ये सिर्फ एक्स एक्स या फिर एक्स वाई ही बताएगा। और सेम टू सेम बच्चा ये 46 क्रोमोसोम मेल्स में होते हैं, 44 is autosome in female and X Y is sex chromosome. ठीक है, so the division of sex chromosome take place by the meiosis. जो ये डिवीजन होती है ये मियोसिस के थ्रू होती है, whereas that the autosome takes place by mitosis. This is just like a disorder. ठीक है बच्चा, ठीक है बच्चा, तो ये this is just like a disorder ये मैंने इसलिए लिखा है, मतलब क्यों लिखा है, क्योंकि कई बार क्या होता है बच्चा, जो ये 44 ऑटोसोम प्लस एक्स एक्स है, इसमें कई बार बढ़ावट आ जाती है, मतलब कि 46 से क्रोमोसोम 47 हो सकते हैं, है ना, तो ये डिसऑर्डर में हो जाता है। कई बार क्या होता है 46 है तो वो कम हो जाते हैं, 45, 44 ऐसे हो जाते हैं, तो क्या हो जाता है, तो ये डिसऑर्डर वाले केस में आ जाते हैं। हम आगे जो डिसऑर्डर्स पढ़ेंगे तो हम इनका भी अच्छे से क्लैरिटी करेंगे, इनको भी अच्छे से पढ़ेंगे। ठीक है बच्चा, तो इसमें आ, यही है जो अभी तक हमने पढ़ा SEX DETERMINATION में क्या है। सो नेक्स्ट अगर हम बात करें, ये सिंपल क्रॉस है हमारा, वही सिंपली क्रॉस है बच्चा, कैसे हमने पहले भी इसे किया है, लाइक ये फादर है जिसमें एक्स और वाई क्रोमोसोम है, ये मदर है जिसमें एक्स एक्स क्रोमोसोम है, है ना। यहाँ से अगर एक्स आया और यहाँ से एक्स आया तो क्या बनेगा बच्चा, X X which is a daughter बनेगी। अगर यहाँ से एक्स आया, यहाँ से एक्स आया और यहाँ से सॉरी, अगर यहाँ से वाई आया और यहाँ से फिर से एक्स आया तो क्या बनेगा बच्चा, सन बनेगा एक्स वाई। अगर नेक्स्ट केस में क्या है, नेक्स्ट केस में फिर अगर बच्चा यहाँ से एक्स आया, ठीक है, और यहाँ से फिर एक्स आया, that to make a daughter, और यहाँ से वाई आया एंड then यहाँ से एक्स आया टू मेक अ सन। ठीक है, तो वही सिंपल जो हमने की थी, है ना, कैसे प्रिपेयर होते हैं चाइल्ड, ऐसे होते हैं बच्चा, जहाँ फीमेल हमेशा एक्स देगी, बस डिपेंड करता है मेल पर, वो एक्स देगा या वाई देगा, सो उससे हम पता लगा सकते हैं कि डॉटर है या सन है। ठीक है, तभी कहते हैं कि एब्सेंस और present of क्रोमोसोम्स, तो हम पता लगा सकते हैं कि कौन सा सेक्स है वहाँ पर, ठीक है बच्चा, डॉटर है या सन है, ठीक है। तो नेक्स्ट बच्चा क्वेश्चंस है हमारे, ठीक है, बहुत ही सिंपल ही हैं, कुछ ज़्यादा, अ, मुश्किल वाले नहीं है। तो फर्स्ट क्वेश्चन है genes of sex linked character based on the, जो ये सेक्स लिंक्ड है ये किस जीन्स पर, अ, जो है डिपेंड करता है, बेस्ड है, सेक्स क्रोमोसोम पर, क्रोमोसोम नंबर 16, क्रोमोसोम नंबर 18, ठीक है बच्चा। तो मैं चाहता हूँ कि इसका आंसर मैंने बहुत बार कह दिया है क्लास में, बहुत बार बोल दिया है, तो इसका आंसर आपने मुझे कमेंट सेक्शन में दे देना है, ठीक है बच्चा। तो इसका आंसर मैं आपको नहीं दूंगा। मैं, अ, जो मेरे जो ये सीरीज़ सी चल रही है ना, उसमें मैं हर एक वीडियो के एंड में कुछ क्वेश्चंस लेकर आता हूँ और कुछ क्वेश्चंस के आंसर दे देता हूँ, कुछ क्वेश्चंस के आंसर नहीं देता। तो लास्ट क्लास में, अ, क्वेश्चंस होंगे तो लास्ट क्लास में उन सभी क्वेश्चंस को मैं क्या करूँगा बच्चा, अ, अच्छे से डिस्क्राइब करूँगा और आपको समझाऊँगा, ठीक है। सो ये फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर आपने मुझे कमेंट सेक्शन में देना है। नेक्स्ट बच्चा, which of the following is an example of sex related illness, ठीक है, इसमें से कौन सी बीमारी है जो सेक्स रिलेटेड इलनेस की है? एड्स है, कलर डेफिशिएंसी है, अ, मायोफिल है और गोनोरिया है, ठीक है बच्चा, इसमें से कौन सी बीमारी है? तो बच्चा इसका जो आंसर होगा विच इज़ आल्सो बी, ठीक है। बहुत से केसेस में आपने देखा होगा कि इसके आंसर्स में सभी लिखे होते हैं A B C D, but इसका परफेक्ट आंसर है B which is also colour deficiency, ठीक है। हाँ, अगर एक्स लिंक्ड होता, X related illness, X linked disorder, तो हम कह सकते हैं एड्स या फिर गोनोरिया। सो ये अलग-अलग इस चीज़ को हमने अच्छे से देखना है, विच इज़, अ, यहाँ पर हमने एग्जाम्पल्स में किया है कि सेक्स रिलेटेड डिसऑर्डर, इलनेस, इलनेस बच्चा, तो कलर डेफिशिएंसी, ठीक है बच्चा। अ, अगर आपको फिर भी लगे कि इसका आंसर कुछ हो रहा है तो आपने मुझे फिर से कमेंट सेक्शन में बता देना है, ठीक है। बट इसका परफेक्ट आंसर तो शायद यही है बी। तो इसके अलावा हमारा थर्ड क्वेश्चन है which is also a colour blindness person is unable to discriminate between colours, ठीक है। भी कौन से कलर्स में, अ, कलर ब्लाइंडनेस उसे शो होती है, है ना। कलर ब्लाइंडनेस क्या होता है बच्चा, कि उसके बच्चा है जो जिसको कलर ब्लाइंडनेस है, कोई भी पर्सन है, तो उसके ना कलर्स में थोड़ी सी दिक्कत आ जाती है। लाइक, अ, उसे ब्राउन और रेड में कोई फ़र्क नहीं दिखता, है ना, ऑरेंज और, अ, ब्लू में कुछ ऐसे कुछ कलर्स में दिक्कत आती है, ठीक है। तो हमने वही बताना है कि कौन से कलर्स में उसे दिक्कत होती है, like blue green, red blue combination में, या फिर a mix of green and red, या फिर नील, है ना। सो इसका आंसर भी आपने मुझे बताना है इन कमेंट सेक्शन, बट जहाँ तक, जहाँ तक शायद मुझे लग रहा है इसका आंसर होगा, उम, बी या फिर सी, बट मैं आपको बताऊंगा नहीं।
तो इसका आंसर भी आपने मुझे देना है। थर्ड और फर्स्ट का आंसर आपने मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना है, ठीक है। और लास्ट क्लास जो भी होगी हमारी, वहाँ पर मैं आपको इस सभी के आंसर अच्छे से क्लैरिफाई कर दूंगा, ठीक है। तो आज हमने क्या पढ़ा आपको सब कुछ समझ आ ही गया होगा। हमने तो सबसे पहले हमने टॉपिक के बारे में देखा, ठीक है बच्चा। आज SEX DETERMINATION के बारे में पढ़ा, उसकी छोटी सी डेफिनेशन, उसे अच्छे, अ, उसके बाद हमने उसे अच्छे से क्लैरिफाई किया, उसको समझाया, ठीक है। समझाने के बाद हमने एक यहाँ से इमेज से भी उसका क्रॉस किया, अ, और उसके बाद हमने क्वेश्चंस भी किए। बच्चा, बच्चा अभी बट ये जो SEX DETERMINATION है अभी कहीं ना कहीं हमारा पूरा नहीं हुआ है, क्योंकि ये SEX DETERMINATION जो हमारी एनसीईआरटी में है वो हनी बी के लिए भी लग दिया गया है, ह्यूमन बींग्स के लग दिया गया है, ठीक है। बट आपने क्या करना है, आपने एनसीईआरटी जो है उसको पढ़ लेना है, ठीक है। अगर कोई भी क्वेश्चन हो आपने मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना है, ठीक है। बट हम जो हमारी ह्यूमंस का क्रॉस है और, अ, जो आगे हनी बी का है उसको भी हम एनसीईआरटी से क्लैरिफाई कर लेंगे, ठीक है बच्चा। तो, तो उसे भी हम पढ़ लेंगे, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही बच्चा। So thanks for watching, bye bye.